अगर तुम इस दुनिया से कट ऑफ नहीं हो तो तुमने कभी ना कभी ये टर्म तो सुना ही होगा, AI और we can say artificial intelligence. कोई इसका इस्तेमाल करके कॉलेज और स्कूल्स के असाइनमेंट कर रहा है, कोई रियल वीडियो को एक रील वीडियो बना रहा है, वो भी एनिमेटेड। तो कभी तुमने ये सोचा है कि क्या होगा अगर AI हमारे टीवी शोज वगैरह, एनिमे शोज वगैरह जो है उसको हिंदी में डब करे? और ये थॉट मेरे दिमाग में ऑलरेडी था, बट इसमें आग लगाया है Crunchyroll ने। असल में बात यह है कि कुछ दिन पहले मैंने एक इंटरव्यू देखा था राहुल जी का।
ऐसी मशीन लगाऊंगा, इस साइड से आलू घुसेगा, उस साइड से सोना निकलेगा।
ये वाले राहुल जी का नहीं, Crunchyroll के प्रेसिडेंट का, जहाँ पे वो बात कर रहे थे कि वो AI को थोड़ा अपने वर्क फ्लो में लाएंगे, जस्ट लाइक AI से सबटाइटल्स बना सकते हैं या फिर AI से डबिंग करवा सकते हैं। स्टिल उन्होंने उसी इंटरव्यू में ये चीज़ भी बोली थी कि AI dubs अभी उनके औकात से बाहर है, बट पोटेंशियली वो उस पर मेहनत कर सकते हैं। अब ये पूरा टॉपिक ना लाइक मुझे थोड़ा सा नॉस्टैल्जिया में लेके गया। एक ज़माने की बात है कि एक टाइम पे मैं जो भी शो मुझे पसंद आता था मैं उसको हिंदी डब में खोजता था। ना इससे पहले कि तुम अपने शुभ शब्दों का मुझ पे प्रयोग करो, मैं बस ये बोलना चाहूंगा कि एक बंदर को एक अदरक का स्वाद चखाने के लिए उसको उस अदरक का ज्ञान देना पड़ता है। और टेक्निकली तो हम पहले से बंदर ही थे। आ, ऐसा बोल देता हूँ कि दिमाग वाले तो समझ ही जाएंगे, इससे मेरा ही प्रॉफिट हो जाएगा। तो इस पर्टिकुलर पीरियड में ना मुझे कुछ ऐसे भी सोर्स मिले जो कि गूगल ट्रांसलेट का यूज़ करके ट्रांसलेट किए हुए थे। I mean seriously, अगर तुमने गूगल ट्रांसलेट या फिर गूगल की AI वाली वॉइस सुनी होगी तो तुमको पता होगा कि वो इमोशनलेस होता है, और स्टिल उन एपिसोड्स पे थाउजेंड्स ऑफ कमेंट्स रहते थे। ये चीज़ तो काफ़ी पुरानी बात है। अब इस वीडियो को रिकॉर्ड करने से पहले मैंने थोड़ा सा यूट्यूब पे सर्च वगैरह किया था कि AI anime dubs वगैरह, तो मुझे ये मिला।
Do you want to walk home with me?
Let's walk home together today. 一緒に帰ろうぜ。
It's Mifune and Ogawa!
It's Mifune and Ogawa! 三船と小川じゃねえか。
It was just for a reference. अब ये सब देखने के बाद मुझे एक और चीज़ याद आती है कि मैंने काफ़ी पहले एक ऐसे सॉफ्टवेयर के बारे में सुना था जो कि एक ऑडियो फाइल को दूसरे लैंग्वेज में लाइक ट्रांसलेट करती थी। तो मैंने सोचा why not तुम लोग के साथ ये चीज़ ट्राई किया जाए। ओके, तो there is a character called Ayano Koji जो कि है क्लासरूम ऑफ एलीट से, one of my favourite anime. तो अयानो कोजी की कैरेक्टर कुछ ऐसी है कि वो बंदा इमोशनलेस रहता है एंड ये चीज़ मोस्टली उसकी आवाज़ में भी दिखती है। तो मे बी हमको एक बेहतर रिजल्ट मिल सकता है अगर हम एक इमोशनलेस बंदे को डब करें तो। So here is a clip.
If I may, I'd like to pose an interesting question. Are all human beings truly equal? These days, everywhere you go, there's talk about the fight for equality.
Okay, ये जो पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर है इसके बारे में मुझे काफ़ी पहले पता चला था। अब इसका यूज़ करके let's just check it out कि कैसे चीज़ें काम करती है। आ, और उसके बाद ये जो वीडियो फाइल हम इसमें बस ड्रैग एंड ड्रॉप कर देते हैं। हम लोग यहाँ पे हिंदी सेलेक्ट कर लेते हैं एंड फाइल को अपडेट कर देते हैं, देखते हैं कि कितना टाइम लगता है इस पर। ओके, सो हमारा काम हो गया, बस कुछ ही सेकंड्स लगे होंगे क्योंकि फिफ्टी सेकेंड्स की वीडियो थी, मतलब ऑडियो थी। तो पहले ऑडियो में जितने भी लाइक सेंटेंसेस थे उसने सेंटेंस को अलग किया, उसको फिर हिंदी में ट्रांसलेट किया।
और I guess यहाँ से एडिट स्पीकर वॉइस वाला हम चेंज कर सकते हैं, तो यहाँ पे एक स्पीकर चुन सकते हैं हम, जस्ट लाइक आन्या।
नमस्ते, आपसे मिलकर खुशी हुई। मेरा नाम है आन्या।
तो ये वाली वॉइस हम चाहे तो लगा सकते हैं। एक बार मैं देख लूँ कि लाइक इनमें से कौन सा सिमिलर वॉइस है अयाना कोजी से।
नमस्ते, आपसे मिलकर खुशी हुई। मेरा नाम है अर्जुन।
ओके, तो ये वाली वॉइस मुझे ज़्यादा सिमिलर लगी है अयाना कोजी से, अदरवाइज सबकी थोड़ी सी डिफरेंट है। ये थोड़ा सा मैच कर रहा है बट उतना भी ज़्यादा नहीं। अभी अगर मैं यहाँ पे प्ले वाले बटन पे क्लिक करूँ,
If I may, I'd like to pose an interesting question.
Okay, तो ये हमारा लाइक ओरिजिनल वाला लैंग्वेज था, पहले अलग अलग सुनते हैं।
अगर मैं कर सकता हूँ तो मैं एक दिलचस्प सवाल पूछना चाहूँगा।
ओके, ये तो डायरेक्टली है, इसमें इन्होंने कुछ सिंक नहीं किया है, बट यहाँ पे एक सिंक वाला भी बटन है। ओके, इसको सुनते हैं।
क्या सभी मनुष्य वास्तव में समान हैं?
हम्म, ओके, ये इसकी स्पीड थोड़ी सही थी, वो वाला थोड़ा फास्ट लग रहा था I guess. सो क्या एक बार इसको सिंक करके देखते हैं कि कैसा लगता है वो। ओके, तो ये इसने कुछ सेकंड्स में इसको सिंक कर दिया है, अभी हम सुन सकते हैं। Let's see.
अगर मैं कर सकता हूँ तो मैं एक दिलचस्प सवाल पूछना चाहूँगा। क्या सभी मनुष्य वास्तव में समान हैं? इन दिनों आप जहाँ भी जाते हैं, समानता की लड़ाई के बारे में बात होती है।
I guess starting में स्पीड थोड़ा सा कम था, अगर मैं इस स्पीड को लाइक थोड़ा सा और कम कर दूँ,
अगर मैं कर सकता हूँ।
ये <laughs> सो ये चीज़ थी। और यहाँ पे तुम देख सकते हो लाइक वॉइस ओवर का वॉल्यूम और सोर्स वॉल्यूम, पता नहीं अगर मैं सोर्स वॉल्यूम को थोड़ा बढ़ा दूँ,
अगर मैं कर सकता हूँ तो मैं एक दिलचस्प सवाल पूछना चाहूँगा।
If I may, I'd like to pose an interesting question.
इसने लाइक ट्राई तो किया है कि वो AI वाले को लाइक स्पीड में मैच करे,
अगर मैं कर सकता हूँ तो मैं एक दिलचस्प सवाल पूछना चाहूँगा।
If I may, I'd like to pose an interesting question.
क्योंकि दोनों सेम टाइम पे रुक रहे हैं और सेम टाइम पे ऐसा बोलने की कोशिश कर रहे हैं, बट क्योंकि लैंग्वेज अलग अलग है इसके कारण से
अगर मैं कर सकता हूँ तो मैं एक दिलचस्प सवाल पूछना चाहूँगा।
If I may, I'd like to pose an interesting question.
क्या सभी मनुष्य वास्तव में समान हैं?
Are all human beings truly equal?
आ, ओके अब देखो ये चीज़ तो सही है, बट मेरे को जहाँ तक याद है ना, मैंने कुछ दिन पहले एक क्रिएटर है, इंडियन क्रिएटर जिसका नाम है, जिसने एक AI के ऊपर वीडियो बनाया था, I guess his name was Tech Burner. और इस वीडियो में मैंने एक टूल के बारे में सुना था जिससे वो लाइक वॉइसेस और बैकग्राउंड म्यूजिक को अलग अलग कर सकते थे,
कर सकते हो। ये मोजेस AI टूल है जो आपके किसी भी गाने से आवाज़ हटाना, ड्रम्स हटाना, बेस हटाना, कुछ भी आप कर सकते हो। इवन आपको जो शब्द है वो आपको हटा के अलग से बैकग्राउंड म्यूजिक
समझे? इसका यूज़ भी हम कर सकते हैं अगर हम चाहें तो। वैसे तो मेरा मन नहीं है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हॉरिबल ऑलरेडी लग रहा था।
चलाना वो भी काफ़ी आराम से हो जाता है। जैसे अभी तक जो अभी बैकग्राउंड म्यूजिक सुन रहे थे वो इसी ऐप से निकाला। <laughs> बट एक्चुअली ये बॉलीवुड गाना है जो ऐसा सुनाई देता है।
एक मैं और एक तू है और हवा में जादू है।
और म्यूजिक
ये कमाल ये कमाल है ना। लाइक तुम सोच रहे हो कि लाइक एक आवाज़ से उसका वही हटा देना।
ऑल्सो एक और चीज़, इन दिनों हम ये भी सुनते हैं कि कभी मोदी जी गाना गा रहे हैं या फिर कभी कोई बड़ा सेलिब्रिटी गाना गाता है, तो हमारे पास एक और AI है जिसकी मदद से लाइक हम एक कैरेक्टर के ओरिजिनल आर्टिस्ट का वॉइस डब कर सकते हैं।
But anyways I am not interested in doing that. पता नहीं मैं ये भी क्यों कर रहा हूँ यहाँ पे, पता नहीं, बस दिल में एक आग सी थी कि ये चीज़ एक बार ट्राई करनी है यार। And on a serious note, अगर मैं अपना ओपिनियन दूँ ना इस चीज़ पे, तो देखो ऐसा चीज़ है कि AI डबिंग एक तो जल्दी तुम्हारा काम कर देगी, ऊपर से I guess वो थोड़ा चीप होगा इन केस अगर तुम एक डबिंग आर्टिस्ट से वो काम करवाते हो तो। तो फ्यूचर में अगर आगे जाके लाइक कुछ बड़ी चीज़ होती है, इसमें ज़्यादा ग्रोथ मिलता है, तो I would still say कि लाइक जो मेन कैरेक्टर्स वगैरह होते हैं ना, उसको अगर डबिंग आर्टिस्ट ही वॉइस दे तो वो काफ़ी अच्छा होगा। एंड बिसाइड जो साइड कैरेक्टर्स होते हैं जिनके मुश्किल से एक दो डायलॉग्स होंगे, उसके लिए फिर एक दूसरा आर्टिस्ट लाना, मतलब अलग अलग आर्टिस्ट को ला के वो अलग अलग वॉइसेस डालना, वो थोड़ा सा लाइक कॉस्ट को बचा सकता है AI, लाइक विदाउट क्वालिटी को कॉम्प्रोमाइज़ किए हुए। पता नहीं मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ, इन दिनों मैं कुछ रिव्यू वगैरह भी नहीं ला रहा क्योंकि मन नहीं कर रहा यार, मैं इन दिनों कुछ एनिमे ज़्यादा देख नहीं रहा। बट आएगी अब से मैं थोड़ा रेगुलर रहने की कोशिश जरूर करूंगा। एनीवेज अगर तुमको ये वाली वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो इसी तरह के और ऊटपटांग वीडियोस देखने के लिए, एंड यहाँ तक देखने के लिए अरिगातो।
ਗੁੱਟ ਕੇ ਪਰਾਂਦਾ ਤੇਰਾ ਕਬਲਾ ਕਮਾਲ ਏ ਦਿਲ ਅੰਬ ਲੌੜੀ ਅੱਖਾਂ ਕਰਦੀ ਸਵਾਲ ਕਰੇ ਮੋਟਕ ਮੋਟਕ ਨੀ ਤੂੰ ਹਿਰਨੀ ਦੀ ਛਾਨੀ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਲਾਲੀ ਨੀ ਤੇ ਕੀਤੇ ਬੋਰੀ ਹਾਲ।